शोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पर हम सभी को सब कुछ मिल जाता है दुनिया के किसी भी कोने में कुछ भी हो रहा हो एक सेकंड भी नहीं लगता वाइरल होने में और वही इस शोशल मीडिया के जरिये कई काले कारणा में भी होते है और आज के समय में गैंग्स्टर की दुनिया में भी ऐसा ही हो रहा है शोशल मीडिया का इस्तमाल करके अपना आतंक फैला रहे है जब गैंग्स्टर वेपारियों से फिरोती मांगते हैं और जब वेपारी पूछते हैं कि वो कौन बोल रहा है और सबसे खास बात ये है कि इन वीडियों को लोग खूब पसंद भी करते हैं दिल्ली का सबसे कुख्यात और खतरनाग गैंग्स्टर की लिस्ट में नीरज बवाना का नाम सबसे उपर है नीरज भले ही पुलिस की हिरासत में हो लेकिन उसका वीडियो सोशल मीडिया पर चाया रहता है वीडियो के सहारे इन गैंग्स्टर की छवी सुदारने की कोशिश की जाती है ऐसे में पुलिश को शक है कि कहीं ये गैंग्स्टर अप्तिहार से ही तो नहीं अपना सारा ओप्रेशन चला रहे हैं दिल्ली में सेखी बगराने का गैंग भी काफी बदनाम है इसकी अलावा नीरच का करीबी और गैंग्सर टिल्लू ताच पूया गैंग्सर छेनू पहलवान की वीडियो और तस्वीरे भी सोशल मीडिया पर चाही रहती है ऐसे में ये लोग सीधा फोन पर ही फिरोती मांगते है और साती युवा इन्हें फॉलो भी करते है इस गैंग की सरगना और गैंग के लोग अपराद करने के साथ सोशल मीडिया पर अपने तरह तरह के वीडियो भी पोस्ट करते हैं ताकि लोगों में उनके गैंग को लेकर खौफ पैदा हो वहीं हरियाना पंजाब का बदमाश लॉरेंस बिसनोई भी शोशल मीडिया पे काफी एक्टिव रहता है उसके अकाउन को अगर आप देखे तो कई फोटोज और वीडियो देखने को मिलेंगे जिसमें इसके काफी लेके वीडियो हत्यारे की फोटोज है वहीं अगर सबसे छोटे गैंक्टर की बात करें यानि कि दुरलब कश्यप जिसका 20 साल की उम्र में ही मडर कर दिया गया ये कोख्यात बदमाश भी शोशल मीडिया से ही फेमस हुआ खुले आम अपनी प्रोफाइल पर लिखता था कि किड्नैपिंग, रंगदारी, हत्या करवाने के लिए मुझसे संपर करें इसके मरने के बाद भी इसकी गैंग शोशल मीडिया से चल रही है ये खुले आम फाइरिंग और डांस करते हैं और उनका वीडियो बनाकर शोशल मीडिया पर शेयर करते हैं इस गैंग के दर्जनों वीडियो फेस्बूक, टिक टॉक और वाट्सप पर है फिनिक राजीब टाइमस के पेज को सब्सक्राइब करें और शेयर करें धन्यवाद